सुप्रभात प्यारे बच्चों, मैं संजीत पांडे, प्रवक्ता Divine Public School Mohanapur Gorakhpur के वीडियो पाठशाला में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। बच्चों, आज हम कक्षा 11वीं विषय हिंदी वितान भाग एक में संकलित भारतीय गायिकाओं में बेजोड़ लता मंगेशकर, जो कुमार गंधर्व साहब की रचना है, इसको पढ़ेंगे। तो आइए सबसे पहले लेखक का जीवन परिचय देखते हैं कि कुमार गंधर्व भारतीय शास्त्रीय संगीत के क्षेत्र में जाना पहचाना नाम है। कुमार गंधर्व साहब भारतीय शास्त्रीय संगीत जो है इसमें बहुत चर्चित है। इनका जन्म सन 1924 में कर्नाटक राज्य में बेलगांव जिले के सुलेभामी में हुआ था। अर्थात आपका जन्म, आप कर्नाटक के रहने वाले थे और हाँ बेलगांव जिले के सुलेभावी में हुआ था। इनका मूल नाम शिवपुत्र साढ़ीदारमया कामकली है। ये बचपन में ही संगीत के प्रति समर्पित हो गए। कहा जाता है कि मात्र 10 वर्ष की अवस्था में ही प्रथम बार मंच की प्रस्तुति इन्होंने दी थी। इनके संगीत की मुख्य विशेषता मालवा लोक धुनों और हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत का सुंदर सामंजस्य देखने को मिलता है, जिसका अद्भुत नमूना कबीर के पदों का उनके द्वारा गायन है। इन्होंने लोगों में रचे बसे लुप्त प्राय पदों का संग्रह कर और उन्हें स्वरों में बांधकर उन्हें अंतर्राष्ट्रीय पहचान भी देने का कार्य किया। इनकी संगीत साधना को देखते हुए इन्हें कालिदास सम्मान, पद्म विभूषण सहित अनेकों सम्मानों से अलंकृत किया गया। इनका देहावसान उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हो गया। आपने लता के विषय में लिखने का कार्य किया है तो उक्त पाठ में कहते हैं कि स्वर सामग्री, स्वर साम्राज्ञी अर्थात स्वरों पर राज्य करने वाली लता मंगेशकर की गायकी पर आपने बेबाक टिप्पणी की है और यह पाठ मूल रूप से हिंदी में लिखा गया है। यह रचना भाषा की सांगीतिक धरोहर है। यह शास्त्रीय संगीत और फिल्मी संगीत को एक धरातल पर ला रखने का साहस है। ऐसी परख है जो शास्त्रीय संगीत है और न सुगम, यह बस संगीत है। लता मंगेशकर के गानपन के बहाने लेखक ने शास्त्रीय संगीत और चित्रपट संगीत के संबंधों पर भी अपना मत प्रकट करने का कार्य किया है। आपको चाहे शास्त्रीय संगीत और चित्रपट संगीत क्या है, इसके मर्म को समझाने का कार्य भी किया है। एक गानपन शब्द का प्रयोग लेखक करता है तो गानपन का अर्थ होता है आम आदमी को विभोर कर देने वाली जो आवाज़ होती है उसे गानपन कहते हैं। और चित्रपट होता है जो सिनेमा जगत में देखने को, पढ़ने को, सुनने को मिलता है। तो ये दोनों चीज़ें बहुत अहम रखती हैं। आइए शास्त्रीय संगीत और चित्रपट संगीत में पहले अंतर समझा देते हैं कि शास्त्रीय संगीत दो का बड़ा बार बार उदाहरण इसमें आता है और ये दोनों कौन से शास्त्रीय संगीत क्या होती है और चित्रपट संगीत क्या होता है। तो शास्त्रीय संगीत और चित्रपट संगीत दोनों का एक ही लक्ष्य है, लोगों को आनंदित करना, लोगों को आनंद प्रदान करना। शास्त्रीय संगीत में गंभीरता अपेक्षित होती है, यह इसका स्थायी भाव गंभीरता है, जबकि चित्रपट संगीत का गुण धर्म चपलता व तेज लय है, जो चित्रवाद में <laughs> फिल्मवाद में दिखाया जाता है। शास्त्रीय संगीत में ताल अपने परिष्कृत रूप में पाया जाता है, जबकि चित्रपट संगीत का ताल प्राथमिक अवस्था का ताल होता है। शास्त्रीय संगीत में तालों का पूरा ध्यान रखा जाता है, जबकि चित्रपट संगीत में आधे तालों का उपयोग किया जाता है। चित्रपट संगीत में गीत और आघात को ज़्यादा महत्व दिया जाता है, जबकि सुलभता तथा लोच को अग्रस्थान दिया जाता है। और वहीं शास्त्रीय संगीत की उत्तम जानकारी होना आवश्यक है। तीन साढ़े तीन मिनट की गाए हुए चित्रपट के किसी गाने का एक और एकाध खानदानी शास्त्रीय गायन के तीन साढ़े तीन घंटे की महफिल का कलात्मक व आनंदात्मक मूल्य एक ही होता है कि कौन किस संगीत के माध्यम से अपने पाठकों को कितना ज़्यादा देर तक बांधे रख सकता है, यह उसकी अपनी अपनी महत्ता होती है। तो इसके प्रश्नों पे जब चर्चा करेंगे तो और विस्तार से देखने का कार्य करेंगे। फिलहाल दोनों अपनी अपनी शैली की रचनाएं हैं, आइए इसमें देखने का कार्य करते हैं। प्रथम अध्याय, प्रथम शीर्षक, कुमार गांधर्व साहब का रचनाएं, भारतीय गायिकाओं में बेजोड़ लता मंगेशकर। कहते हैं बरसों पहले की बात है, अर्थात बहुत दिनों की बात है, बहुत साल पहले की बात है कि एक बार मैं बीमार पड़ा था। उस बीमारी में एक दिन मैंने सहज ही रेडियो लगाया और अचानक एक अद्वितीय स्वर कानों में पड़ा। कहते हैं कि उस बीमारी में अर्थात शरीर में व्याधि थी, पीड़ा थी और इस पीड़ा से मैं बहुत दुखी था।
कोई उपाय नहीं सूझ रहा था। तब मैंने रेडियो को ऑन किया और जैसे ही रेडियो ऑन हुई तो मेरे कानों में एक अद्वितीय, अर्थात जिसका कोई जोड़ ना हो, कोई टक्कर ना हो, वह अत्यंत ही दुर्लभ हो, ऐसा स्वर इनके कानों में सुनाई दिया। स्वर सुनते ही मैं अनुभव किया कि यह स्वर कुछ विशेष है। अब हम अब तो वहाँ है नहीं, वहाँ तो लेखक है, उसको इस संगीत के दुनिया का पूरा ज्ञान है, कौन किस तरह का स्वर है, किसकी कैसी आवाज़ है आदि यह चीज़ें बखूबी वो जानता है। हम आप होते तो सुन करके यूँ उसमें जो हमको आनंद करने वाली चीज़ें होती उसको अपना लेते, बाकी डिलीट करके यूँ छोड़ देते। लेकिन लेखक को विशेष लगती है और आवाज़ उसको अपने अंदर बसा लेना चाहता है। कहता है रोज़ का नहीं कि रोज़ का नहीं, वह स्वर सीधे मेरे कलेजे से जा भिड़ा। मैं तो हैरान हो गया, मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि यह स्वर किसका है। और कहता है इसको देख करके मैं परेशान हो गया कि ऐसा स्वर कौन दे सकता है। मैं तन्मयता से सुनता ही रहा। गाना समाप्त होते ही गायकी का नाम घोषित किया गया, लता मंगेशकर। कहते हैं जैसे ही गाना समाप्त हुआ तो गायक का नाम घोषित हुआ और उसमें मैंने देखा कि वो नाम था लता मंगेशकर। मैंने जब इस नाम के विषय में पता लगाया तब पता चला कि मैं सुनते ही चकित था, मन ही मन एक संग, संगत पाने का अनुभव भी हुआ। और जब मैंने पता लगाया कि यह कौन है तब पता चला कि सुप्रसिद्ध गायक दीनानाथ मंगेशकर की अजब गायकी एक दूसरा स्वरूप लिए उन्हीं की बेटी की कोमल आवाज़ में सुनने का अनुभव हुआ कि ये जो आवाज़ है वो दीनानाथ गायक एक गायक हुआ करते थे, उनकी पुत्री का है। मुझे लगता है बरसात के भी पहले के किसी चित्रपट का वह कोई गाना था। कहते हैं बरसात जैसे कजली, चैता, लोकगीतों आदि का विभिन्न तरह का प्रचलन है। सावन में विभिन्न तरह की गीतें गाई जाती हैं, शादी समारोह में विभिन्न तरह की अल्लाह वगैरह का नाम आपने सुना होगा। तो ये सारी लोकगीतों की जिस तरह से परंपरा होती है, वैसे ही कहते हैं कि बरसात के पहले किसी चित्रपट का वह कोई गाना था, तब से लता निरंतर गाती चली आ रही है। मैं भी उसका गाना सुनता आ रहा हूँ। और कहते हैं लगातार उसके गानों को मैं मिस नहीं करता और एक एक करके सुनता आ रहा हूँ। लता के पहले प्रसिद्ध गायिका नूरजहाँ का चित्रपट संगीत में अपना जमाना था। कहते हैं लता के पहले एक नूरजहाँ हुआ करती थी, उसका चित्रपट संगीत में अपना एक विशेष जमाना था। परंतु उसी क्षेत्र में बाद में आई हुई लता उससे कहीं आगे निकल गई। कला के क्षेत्र में ऐसा चमत्कार कभी कभी दिख पड़ते हैं, जैसे प्रसिद्ध सितारिये विलायत खां अपने सितार वादक पिता की तुलना में बहुत ही आगे निकल गए। कहती है कभी कभी ऐसा देखा जाता है कि कला के क्षेत्र में जो शिष्य होता है वह गुरु से बेशुमार सफलता अर्जित करता है। जैसे प्रसिद्ध सितारिये विलायत खां थे, उन अपने पिता से बहुत आगे जा कर के यश, मान, सम्मान आज सब कुछ कमाए हुए थे। फिर कहते हैं, मेरा स्पष्ट मत है कि भारतीय गायिकाओं में लता के जोड़ की गायिका हुई ही नहीं। कहते हैं, मैं स्पष्ट रूप से कह सकता हूँ कि आज तक जितनी भारतीय गायिकाएँ हैं उनमें लता की जोड़ की कोई गायिका नहीं हुई। लता के कारण चित्रपट संगीत को विलक्षण लोकप्रियता प्राप्त हुई है। अर्थात लता के ही कारण संगीत को एक विलक्षण अर्थात सबसे अलग लोकप्रियता प्राप्त हुई है। यही नहीं, लोगों का शास्त्रीय संगीत की ओर देखने का दृष्टिकोण भी एकदम बदला है। कहते हैं इतना ही नहीं, लोगों का शास्त्रीय संगीत के प्रति एक बदला दृष्टिकोण भी देखने को मिलता है। छोटी बात कहूँगा, पहले भी घर घर छोटे बच्चे गाया करते थे, पर उस गाने में और आजकल घरों में सुनाई देने वाले बच्चों के गानों में बड़ा अंतर हो गया है। कहते हैं कि पहले भी एक छोटी सी बात लोगों को जागरूक करना चाहूँगा कि पहले मैं देखता था कि जो लोग आया गांव घर के बच्चे संगीत को गुनगुनाया करते थे और आजकल के बच्चे जो संगीत को गुनगुनाते हैं, इसमें अश्लीलता आ गई है, बहुत नग्नता है, शब्दों का ऐसा प्रकोप देखने को मिलता है कि व्यक्ति को हूबहू नंगा करके रख देने का कार्य करता है। तो आजकल अपनी पॉपुलैरिटी अर्थात थोड़ा सा मान सम्मान यश पाने के लिए लोग बहुत नीचे तक गिर जाते हैं, ये उस परिवेश में नहीं था। क्या लता इस जादू का कारण नहीं है? कोकिला का स्वर निरंतर कानों में पड़ने लगे तो कोई भी सुनने वाला उसका अनुकरण करने का प्रयत्न करेगा। अर्थात कोयल की आवाज़ अगर किसी व्यक्ति के कानों में पड़ेगी और वो थोड़ा बहुत भी संगीत प्रेमी है तो ज़रूर उसका वो अनुकरण करने का कार्य करेगा। ये स्वाभाविक ही है। चित्रपट संगीत के कारण सुंदर स्वर मलिकाएं लोगों के कानों पर पड़ी रहीं। संगीत के विविध प्रकारों से उनका परिचय हो रहा है, उनका स्वर ज्ञान बढ़ रहा है, सुरीलापन क्या है इसकी समझ भी उन्हें होती जा रही है। तरह तरह की लय के भी प्रकार उन्हें सुनाई पड़ने लगे हैं और आकारयुक्त लय के साथ उनकी जान पहचान होती जा रही है। साधारण प्रकार के लोगों को भी उनकी सूक्ष्मता समझ में आने लगी है। अर्थात इन्हीं की देन है कि आम जन गंवई परिवेश में पाए जाने वाले लोगों को भी चित्रपट और शास्त्रीय संगीत की भिन्नता और इस चित्रपट संगीत में जो लता के गाने हैं उसकी शुद्धता का पूरी पूरी तरह से आभास लोगों को होता जा रहा है। इन सब का श्रेय लता को ही है। इस प्रकार उसने नई पीढ़ी को संगीत से संस्कारित किया और सामान्य मनुष्य में संगीत विषयक रुचि पैदा करने में हाथ बटाया। कहते हैं इससे ऐसा प्रतीत होता है कि आजकल जो अश्लीलता धीरे धीरे दूर हो रही है और लोग अच्छी संस्कृति को अपनाने का कार्य कर रहे हैं, अच्छे संगीत को सुनने का अपनाना <laughs> कार्य कर रहे हैं, तो इसका सारा श्रेय अगर किसी को जाता है तो वह सिर्फ लता को ही जाता है।
कहते हैं कि संगीत की लोकप्रियता, उसका प्रसार और उसके विकास का श्रेय लता को ही देना पड़ेगा। समानता श्रोता को अगर आज लता की ध्वनि मुद्रिका और शास्त्रीय संगीत की ध्वनि मुद्रिका सुनाई जाए तो वह लता की ध्वनि मुद्रिका ही पसंद करेगा। कहते हैं कि आजकल के परिवेश में लोगों को विभिन्न तरह से अगर ध्वनि मुद्रिका और शास्त्रीय ध्वनि मुद्रिका सुनाई जाए तो वह ध्वनि मुद्रिका जो सुनाई जाएगी वह ध्वन ध्वनि मुद्रिका ही लता की ध्वनि मुद्रिका को ही पसंद करेंगे। अब आपको कंफ्यूज होते होंगे कि ध्वनि मुद्रिका क्या है, तो ध्वनि मुद्रिका में स्वर लिपियाँ होती हैं जो अपने संगीत व्यक्त करें, जैसे सारे गामा पादा निशा, ये क्या है, स्वर है उनके संग, ये संगीतज्ञ ही समझते होंगे। हमारे आपके लिए तो बस ऐसे चंद शब्द हैं कि सारे गामा मापा कह दिए, खत्म हो गया। लेकिन इस पर संपूर्ण ये संगीत निर्भर है और इस स्वर को वह व्यक्त हो। ऐसे इनकी ध्वनि मुद्रिका अपनी स्वर लिपियाँ हैं। और शास्त्रीय गायकी जिसमें गायन को कुछ निर्धारित नियमों में कुछ ऐसे बंधन होते हैं जिनके अंदर ही गाया जा सकता है, जैसे ख्याल हुआ, ध्रुपद हुआ, धमार हुआ आदि शास्त्रीय गायकी के अंतर्गत आते हैं। फिर कहता है कि <clears throat> गाना कौन से राग में गाया गया और ताल कौन सा था, यह शास्त्रीय ब्यौरा इस आदमी को सहसा मालूम नहीं रहता। कहते हैं कि हाँ, आम जन जो होते हैं कौन से राग में गाना गाया जा रहा है, कौन सी चीज़ें हैं, कैसी ध्वनि है आदि आदि की उनकी बिल्कुल परख नहीं होती। वह सिर्फ उनको आनंद से मतलब होता है, उसे कोई मतलब नहीं कि वह मालकोस था या त्रिताल। अब मालकोस क्या होता है, तो भैरवी थाट का राग होता है जिसमें रे और प वर्जित होता है। तो ये हम आप तो समझेंगे नहीं, ये साहित्य के क्षेत्र के लोग ही समझ सकते हैं। और त्रिताल क्या है, तो त्रिताल जो है यह सोलह मात्राओं का ताल है, इसमें चार चार मात्राओं के चार विभाग देखने को मिलते हैं। फिर कहते हैं कि उसे तो चाहिए वह मिठास जो उसे मस्त कर दे, जिसका वह अनुभव करे कर सके। और यह स्वाभाविक ही है क्योंकि जिस प्रकार मनुष्य हो तो वह मनुष्य है, वैसे ही गानपन हो तो वह संगीत है। अब गानपन क्या है, तो गाने का ऐसा अंदाज जो एक आदमी को भाव विभोर कर दे, वो गानपन होता है कि जितने आदमी सुन रहे हों वह उससे पूरी तरह से प्रभावित हों, वह गानपन होता है। तो कहते हैं इससे पहले पार्श्व गायिका नूरजहाँ हुआ करती थी, अर्थात लता के पहले चित्रपट संगीत की जो गायिका थी वह नूरजहाँ थी और उनकी बड़ी ख्याति थी। इसमें संदेह नहीं, तथापि इस गाने में एक मादक उत्तान दिखता था। लता के स्वरों में कोमलता और मुग्धता है, ऐसा दिखता है कि लता का जीवन की ओर देखने का जो दृष्टिकोण है वही उनके गायन की निर्मलता में झलक रहा है।
कहते हैं अपने जीवन से, अपने गानों से पीढ़ियों को परिवर्तित करने का कार्य करती हैं, सबको संस्कारित करने का कार्य करती हैं। ऐसे स्वर देने का कार्य अगर किसी ने कार्य किया तो वो लता मंगेशकर है। हाँ, संगीत दिग्दर्शकों ने उन्हें स्वर की इस निर्मलता का जितना उपयोग कर लेना चाहिए उतना नहीं किया। लेकिन कहते हैं संगीत को जो जानने सुनने समझने वाले लोग हैं, जितना इसको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, जितनी मात्रा में इसको अपनापन बना लेना चाहिए, वो नहीं हो पाया लोगों में। लता के गाने की एक और विशेषता है उसका नादमय उच्चार। कहते हैं कि नादमय उच्चार से तात्पर्य कि एक लंबी आवाज़, एक मधुर आवाज़ जो होती है, वो उसके संगीत के किन्हीं दो शब्दों का अंतर स्वरों के आलाप द्वारा बड़ी सुंदर रीति से भरा है। कहते हैं कि उन दो उनके संगीत के अंतर को अपने स्वरों के आलाप द्वारा, जैसे जो हाँ, आ भरने का काम करते हैं, वैसे जो लंबी सांस लेकर के स्वरों को जोड़ते हैं, आपस में बनाते हैं, ऐसा सुंदर रीति अगर किसी में देखा जाता है तो लता में। और ऐसा प्रतीत होता है कि दोनों शब्द विलीन होते होते एक दूसरे से मिल जाते हैं, अर्थात दोनों के जुड़ाव जो ठहराव होता है उनमें ऐसे स्वरों का कंपन इनके देखने को मिलता है कि दोनों आपस में आकर के जैसे लगता है कि अलग होते होते आपस में मिल जाते हैं। बात पैदा करना बड़ा कठिन है, परंतु लता के साथ यह बात अत्यंत सहज और स्वाभाविक हो बैठी है। ऐसा माना जाता है कि लता के गाने में करुण रस विशेष प्रभावी रीति से व्यक्त होता है। कहते हैं कि एक चीज़ बहुत बारीकी से गौर करिएगा, बहुत ही ध्यान देने वाली चीज़ है कि ऐसा माना जाता है कि लता ने जितने भी गाने गाए हैं सब में करुणता का आभास होता है, पर मुझे खुद ब खुद यह बात नहीं पड़ती। मेरा अपना मत है कि लता के करुण रस के साथ साथ उनका न्याय नहीं किया, बजाय उनके मुग्ध श्रृंगार की अभिव्यक्ति करने वाले मध्य या द्रुत लय के गाने लता ने बड़ी उत्कृष्टता से गाए हैं। कहते हैं इतना ही नहीं, करुणा में भी श्रृंगार देखने को मिलता है और आपने श्रृंगार को भी, करुण के साथ साथ श्रृंगार को भी अपनाया है और श्रृंगार में भी आपने बहुत सारी रचनाएँ की है, बहुत सारे लोगों को आनंदित करने का कार्य किया है। लता का गाना सामान्यतः ऊँची पट्टी में रहता है। गाने में संगीत दिग्दर्शक उसे अधिकाधिक ऊँची पट्टी में गवाते हैं और उन्हें अकारण ही चिल्लवाते हैं। कहता है कि ऊँची आवाज़ लोगों को पसंद होती है और इनमें इनको विशेष योग्यता अर्जित है। एक प्रश्न उपस्थित किया जाता है कि शास्त्रीय संगीत में लता का स्थान कौन सा है। मेरे मत से यह प्रश्न खुद ही प्रयोजनहीन है। इस उसका कारण यह है कि शास्त्रीय संगीत और चित्रपट संगीत में तुलना हो ही नहीं सकती। कहते हैं दोनों भिन्न भिन्न हैं और दोनों में कोई अपना विशेष तुलना अगर करना संभव नहीं। जहाँ गंभीरता शास्त्रीय संगीत का अस्थायी भाव है, वहीं जदलय कहते हैं कि जैसा मैंने शुरू में आपको बताया कि शास्त्रीय संगीत का सबसे प्रधान भाव जो होता है वह गंभीरता होती है और वहीं अस्थाई भाव जो उसका है जलद लय। जलद लय क्या होता है? तो लय तीन प्रकार के होते हैं, विलंबित लय अर्थात धीमी, मध्यम अर्थात बीच की और द्रुत लय अर्थात तेज। मध्यम से दुगुनी और विलंबित से चौगुनी तेज में द्रुत लय आवाज़ कही जाती है। तो कहते हैं कि जदलय और चपलता चित्रपट संगीत का मुख्य गुणधर्म है, अर्थात तेज गति से गाया जाता है। कि जहाँ एक शास्त्रीय संगीत गंभीरता को करता है, वहीं चित्रपट तेज ढर्रे में गाने की अपनी कला है। दोनों के अलग अलग विधान हैं। चित्रपट संगीत का ताल प्राथमिक अवस्था का ताल होता है, जबकि शास्त्रीय संगीत में ताल अपने परिष्कृत रूप में होती है, अर्थात सबसे अंतिम रूप में पहुँच चुकी होती है। चित्रपट संगीत में आधे तालों का उपयोग किया जाता है। उसकी लयकारी बिल्कुल अलग होती है, आसान होती है। यहाँ गीत और आघात को ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाता है। सुलभता और लोच को अग्र स्थान जाता है। तथा चित्रपट संगीत गाने वाले को शास्त्रीय संगीत की उत्तम जानकारी होना आवश्यक है और वह लता के पास निसंशय है। तीन साढ़े तीन मिनट के गाए हुए चित्रपट के किसी गाने का और एकाध खानदानी शास्त्रीय संगीत की तीन साढ़े तीन घंटे की महफिल, इन दोनों का कलात्मक और आनंदात्मक मूल एक ही है। जैसा मैं मानती हूँ, किसी उत्तम लेखक का कोई विस्तृत लेख जीवन के रहस्य का विशेष रूप में वर्णन करता है तो वही रहस्य छोटे से सुभाषित का या नन्ही सी कहावत में सुंदरता और परिपूर्णता से प्रकट हुए दृष्टिगोचर होता है। मैं कहता हूँ ऐसा देखने को मिलता है। उसी प्रकार तीन घंटे की रंगदार महफिल का सारा रस लता की तीन मिनट की ध्वनि मुद्रिका में आनंद किया जा सकता है। कहते हैं समयों को कि तीन घंटे की जो संगीत से आनंद व्यक्ति प्राप्त करता है वह तीन मिनट के इनके अपने हैं संगीत से वह सबको भाव विभोर कर देती है और व्यक्ति आनंदित हो उठता है। फिर कहती हैं कि अंत में रसिक को आनंद देने की सामर्थ्य किस गाने में कितना है, इस पर उसका महत्व ठहरता उचित है। मैं तो कहूँगा कि शास्त्रीय संगीत की रंजक हो तो बिल्कुल ही नीरस ठहरेगा, अनाकर्षक प्रतीत होगा और उसमें कुछ कमी सी प्रतीत होगी। जाने में जो गानापन प्राप्त होता है वह केवल शास्त्रीय बैठक में पक्केपन की वजह से ताल सुर के निर्दोष ज्ञान के कारण नहीं, गाने की सारी मिठास, सारी ताकत उसकी रंजकता पर मुख्यतः अवलंबित रहती है। कहते हैं उसी पर पूरी तरह से निर्भर रहती है। और रंजकता का मर्म रसिक वर्ग के समक्ष कैसे प्रस्तुत किया जाए, और कहते हैं जो उसकी अपनी रंजकता है वह रसिक वर्ग के सामने किस रूप में लेकर के आया जाए, किस रूप में उसको प्रस्तुत किया जाए, किस रूप में उसका अनुकरण किया जाए।
आदि आदि बातें। फिर फिर कहते हैं कि उनके समक्ष कैसे प्रस्तुत, किसी रीति से उसकी बैठक बिठाई जाए और श्रोताओं को कैसे साधुवाद दिए जाए, साधुवाद दिए जाए। इसमें समाविष्ट है किसी मनुष्य का अस्थि पंजर और एक प्रतिभाशाली कलाकार द्वारा उसी मनुष्य का तैल चित्र, इन दोनों में से जो अंतर होगा वही गायन के शास्त्रीय ज्ञान और उसकी स्वर द्वारा सुनाई हुई गई सुसंगत अभिव्यक्त में होगा। कहते हैं एक मनुष्य का अस्थि पंजर अर्थात उसके हड्डियों का कंकाल, किसी मानव के हड्डियों का कंकाल ले लीजिए और एक उसका तैलीय चित्र जो पेपर पे बनाया जाता है, यही दोनों में एक हूबहू जो आकर्षित करता है और एक जो चित्र के रूप में आकर्षण है, यही दोनों की अपनी सुगमता की अभिव्यक्ति होगी। संगीत के क्षेत्र में लता का स्थान अव्वल दर्जे के खानदानी गायकों के समान ही मानना पड़ेगा। कहते हैं संगीत के क्षेत्र में जो लता का स्थान है वो उच्च कोटि के अव्वल में सबसे उच्च, सबसे गुणवत्तायुक्त जो हम खानदानी गायक हैं उनमें इनका मानना पड़ेगा। क्या लता तीन घंटे की महफिल जमा सकती हैं? प्रश्न उठाता है उस पर लेखक कि क्या लता अपने गानों से तीन घंटे की महफिल जमा सकती हैं? ऐसा संशय व्यक्त करने वाले से मुझे भी एक प्रश्न पूछना है कि क्या कोई पहली श्रेणी का गायक तीन मिनट की अवधि में चित्रपट का कोई गाना उसकी इतनी कुशलता और उत्कृष्टता से गा सकेगा? तो लेखक कहता है मैं भी पूछना चाहूँगा कि क्या जो तीन घंटे की मंची प्रस्तुति देने वाले कलाकार हैं वह इस शैली से इतने सारे लोगों को तीन मिनट के अंदर भाव विभोर कर सकते हैं, अपने अंदर बांध सकते हैं? नहीं, यही उस प्रश्न का उत्तर देना पड़ेगा। खानदानी गवैयों का ऐसा ही दावा है कि चित्रपट संगीत के कारण लोगों की अभिरुचि बिगड़ गई है, चित्रपट संगीत ने लोगों के कान बिगाड़ दिए हैं, ऐसा आरोप लगाया जाता है। पर मैं समझता हूँ कि चित्रपट संगीत ने लोगों के कान खराब नहीं किए, उल्टे सुधार दिए हैं। ये विचार पहले ही व्यक्त किए और उनकी पुनरुक्ति नहीं करूँगा। कहते हैं उक्त में मैंने लोगों के उद्धरण के माध्यम से इसको समझाने का कार्य किया है, अब मैं दोबारा इसको बताने का कार्य नहीं करूँगा। बात सच बात तो यह है कि हमारे शास्त्रीय गायन की बड़ी आत्मसंतुष्ट वृत्ति के के हैं। संगीत के क्षेत्र में उन्होंने अपनी हुकुमशाही स्थापित कर रखी है। कहते हैं सच, जो सच बात है वह एक शास्त्रीय गायक जो है वो आत्मसंतुष्ट प्रवृत्ति के हैं और संगीत के क्षेत्र में अपनी जो हुकूमत है वो उन्होंने बरकरार रखी है, वो स्थापित कर लिए हैं। शास्त्र शुद्धता के कर्मकांड को उन्होंने आवश्यकता से अधिक महत्व दे रखा है।
अर्थात जो शास्त्र सूत्रा का कर्मकांड होता है और जितनी उसकी महत्ता होती है, उससे कहीं अत्यधिक वो स्थान दे दिए हैं। मगर चित्रपट संगीत द्वारा लोगों की अभिजात संगीत से <laughs> जान पहचान होने लगी है। उनकी चिकित्सक और चौकस वृत्ति अब बढ़ती जा रही है। केवल शास्त्र शुद्धता और नीरस गाना उन्हें नहीं चाहिए, उन्हें तो सुरीला और भावपूर्ण गाना चाहिए और यह क्रांति चित्रपट संगीत की लाया है। चित्रपट संगीत समाज की संगीत विषय अभिरुचि में प्रभावशाली मोड़ लाया है। चित्रपट संगीत की लचकदारी उसका एक और सामर्थ्य है, ऐसा मुझे लगता है। उस संगीत की मान्यताएँ, मर्यादाएँ, झंझटें सब कुछ निराली है। चित्रपट संगीत का तंत्र ही अलग है, उसका विधि विधान अलग है। यहाँ नवनिर्मित की बहुत गुंजाइश है और जो नई चीज़ें बनाई जाती है उसकी अभी बहुत सारी संभावनाएँ हैं। जैसा शास्त्रीय रागदारी का चित्रपट संगीत दिग्दर्शकों ने उपयोग किया, उसी प्रकार राजस्थानी, पंजाबी, बंगाली प्रदेशों के लोकगीतों के भंडारों को भी उन्होंने खूब लूटा। तथा सब प्रदेश के अपने अपने लोकगीत होते हैं और इसके जो श्रोतागण होते हैं और इसके जो गायक वर्ग होते हैं, उनके माध्यम से श्रोतागण इसकी खूब पसंदीदा करते हैं और इसके गायक वर्ग उसकी वाहवाही को खूब लूटते हैं। यह हमारे ध्यान में रहना चाहिए। धूप का कौतुक करने वाले पंजाबी लोकगीत, रुच और निर्लज्ज राजस्थान में प्रजन्य की याद दिलाने वाले गीत, पहाड़ों की घाटियों खोरों में प्रतिध्वनि होने वाले पहाड़ी गीत, ऋतु चक्र समझाने वाले और खेती के विधि विधानों का हिसाब लेने वाले कृषि गीत और ब्रजभूमि में समाविष्ट सहज मधुर गीतों का अतिशय मार्मिक रसानुकूल उपयोग चित्रण के क्षेत्र में प्रभावी संगीत दिग्दर्शकों ने किया है और आगे भी करते रहेंगे। थोड़े से मैं कहूँ तो संगीत का क्षेत्र ही विस्तीर्ण है। कहते हैं कि अपने अपने परिवेश की, अपने अपने क्षेत्र की, अपने अपने विभिन्न महिमा की अनेक अपनी संगीत होती है और अपने अपने तौर तरीके से उसको उसको लोग अपनाने का कार्य करते हैं। <clears throat> उसमें उसमें अपनी अपनी विभिन्न इच्छाएँ व्यक्त की जाती है। वहाँ अब तक अलक्षित, असंशोधित और अनदृष्टिपूर्ण ऐसा खूब पढ़ा मात्र तथापि बड़े जोश से इसकी खोज और उपयोग चित्रपट में लोग करते चले आ रहे हैं। फलस्वरूप चित्रपट संगीत दिनों दिन अधिकाधिक विकसित होता चलता जा रहा है। इसको लोग काफ़ी अपनाते चलते जा रहे हैं और इसमें काफ़ी विकास होता चला जा रहा है। <clears throat> ऐसे इस चित्रपट संगीत क्षेत्र की लता अनभिषिक्त सामग्री है और भी कई पार्श्व गायक गायिकाएँ हैं, पर लता की लोकप्रियता इन सभी से कहीं अत्यधिक है। अर्थात पार्श्व गायकों में लता सबसे अत्यधिक, सबसे ज़्यादा प्रभावशाली मानी जाती हैं।
पर लता की लोकप्रियता इन सभी से कहीं अधिक, उसकी लोकप्रियता के शिखर का स्थान अचल है। बीते उनके वर्षों में वह गाती आ रही हैं और फिर भी उसकी लोकप्रियता अबाधित है। लगभग आधी शताब्दी तक जनमन पर सतत प्रभुत्व रखना आसान नहीं। ज़्यादा क्या कहूँ, एक राग भी हमेशा टिका नहीं रहता। भारत के कोने कोने में लता का गाना जा पहुँचे, यही नहीं परदेश में भी उसका गाना सुनकर लोग पागल हो उठे। क्या यह चमत्कार नहीं है? और यह चमत्कार हम प्रत्यक्ष देख रहे हैं। क्या उनकी आवाज़ से, उनकी अपनी भाव विभोरता के कारण यहाँ देश विदेश तक लोग, अर्थात विश्व के कोने कोने तक लोग आदर आनंदित होने का कार्य कर रहे हैं। यह एक तरह से चमत्कार है और इस चमत्कार को मैं अपनी आँखों से दर्शन कर रहा हूँ। ऐसा कलाकार शताब्दियों में शायद एक ही पैदा होता है। लता की तरह कलाकार सौ वर्षों में शायद एक ईश्वरीय then होते हैं और शायद एक ही पैदा होता है। ऐसा कलाकार आज हम सभी के बीच है। इसे अपनी आँखों के सामने घूमता फिरता देख पा रहे हैं। कितना बड़ा भाग्य है हम, अर्थात हम बहुत बड़े सौभाग्यशाली हैं कि सौ वर्षों में हम हैं और हमारी आँखों के सामने इस तरह का बड़ा कलाकार है। ऐसा बड़ा <laughs> सौभाग्य की बात है। हम बहुत भाग्यशाली हैं कि लता जैसे कलाकारों को हमने अपनी आँखों से देख सुन पा रहे हैं। बहुत ही सौभाग्यशाली हैं। इस तरह लेखक ने बताने का कार्य किया। धन्यवाद।